नमस्कार प्यारे साथियों, neet update 2024 में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, जैसे जैसे neet 2024 की काउंसलिंग की डेट नज़दीक आती जा रही है, वैसे वैसे ही neet को जो है रद्द करने के जो चांसेस है वो लगातार दोस्तों बढ़ते जा रहे हैं। वहीं पर दोस्तों विपक्ष ने खुले तौर पर ये जो सुप्रीम कोर्ट को चेतावनी दी है और सरकार को जो है कटघरे में खड़ा कर दिया है। वहीं दोस्तों विपक्ष का कहना है कि अगर neet का पर जो परीक्षा वो लीक नहीं हुआ था, यानी इसके अंदर कोई भी अगर गड़बड़ी नहीं हुई थी, तो फिर सीबीआई जांच इसके ऊपर क्यों बैठाई गई? यानी दोस्तों अगर सीबीआई जांच बैठाई गई है तो ये neet जो है जरूर लीक हुआ। और दोस्तों वहीं अगर मान लें कि सीबीआई को ऐसे ही बिठाया गया तो फिर वो गिरफ्तारी किसकी हुई है? दोस्तों लगातार अपन देख रहे हैं इसके अंदर आज जो तेरह गिरफ्तारी हो चुकी है, आज चौदह हो चुकी है, आज पंद्रह हो चुकी है। दोस्तों विपक्ष ने इस मांग को बहुत ज्यादा तेज कर दिया गया है और उन्होंने साफ-साफ कहा है कि अगर लीक नहीं हुआ था तो फिर गिरफ्तारियां किन लोगों की हुई है, वो कौन लोग हैं जो neet के नाम से जो है गिरफ्तार हो रहे हैं लगातार, और एसओजी की जो टीम है उसके जो कटघरे में खड़ी होती जा रही है। वहीं दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कहा था एनटीए को, सीबीआई को और एसओजी जांच एजेंसियों को। दोस्तों उन्होंने कहा था कि neet का भले ही जो रिजल्ट अपन ने एक बार जारी कर दिया और इसकी काउंसलिंग की डेट भी दे दी, वहीं आप लगातार इसमें जो है निष्कर्ष निकालते रहें। अगर आपको कहीं भी थोड़ी सी भी चूक लगती है तो इसके neet के जो फैसले उसके ऊपर जो दोबारा एक बार बैठक होगी, दोबारा उस फैसले को जो रिवाइज किया जाएगा और क्या मामला है पूरी गहनता से एक बार जो दोबारा neet के ऊपर फैसला दिया जाएगा। वहीं दोस्तों आपके लिए बड़ी खबर यह है कि neet का जो एग्जाम जो रद्द होने के चांसेस हैं वो दोस्तों अभी भी लगातार बने हुए हैं, क्योंकि भले ही इन्होंने काउंसलिंग की डेट दे दी है, भले ही दोस्तों काउंसलिंग भी क्यों ना हो जाए, लेकिन दोस्तों यहां आपको पता ही है कि जो छात्रों का हित नहीं है दोस्तों वो एग्जाम कभी भी सफल नहीं हो सकता। 24 लाख विद्यार्थियों के खिलाफ जाके एक सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि neet को जो एग्जाम रद्द नहीं होगा, वो दोस्तों सरासर गलत है। neet का जो एग्जाम रद्द होना चाहिए, क्योंकि ये बड़े स्तर पर लीक हुआ था और बहुत बड़ी इसके अंदर जो है धांधली हुई थी। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी neet को रद्द करवाना चाहते हैं और दोबारा नए सिरे से re neet को जो है कंडक्ट करवाना चाहते हैं, सो फ्रेंड्स एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करके कमेंट में एक बार re neet 2024 जरूर लिखें, ताकि दोस्तों आपके कमेंट्स के आधार पर ही हम जो है नेक्स्ट रिट याचिकाएं जो कोर्ट के अंदर दायर कर सकें दोस्तों।
और दोस्तों अगर आपके भी सामने कोई ऐसी बातें आती है या ऐसा कोई मामला आता है, सो फ्रेंड्स आप भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर याचिकाएं जो है दायर कर सकते हो और आप साफ-साफ खुला उसको जो चैलेंज कर सकते हो एनटीए को कि आपका NEET लीक हुआ था और दोबारा आप जो कंडक्ट आपको करवाना चाहिए और हम जो है हमारा हक मांग रहे हैं दोस्तों, क्योंकि आपका हक बनता है। अगर NEET दोस्तों वाकई में लीक हुआ है सो फ्रेंड्स दोबारा NEET होना चाहिए। और विपक्ष दोस्तों पूरा लगातार विद्यार्थियों के साथ है और जहां तक दोस्तों उम्मीद है कि NEET दोबारा रद्द होगा और एक नए सिरे से जो है कंडक्ट होगा। वहीं दोस्तों नए सिरे से ऐसे होगा जैसे इस बार इस परीक्षा जो है ऑनलाइन मोड में करवाया जा सकता है, यानी एक सीबीटी। पहले दोस्तों ये पेपर और पेन से जो अपन को NEET का एग्जाम देना पड़ा था, यहीं इस बार ऑनलाइन यानी कंप्यूटर के माध्यम से इस परीक्षा का जो है आयोजन हो सकता है। सो फ्रेंड्स आप क्या चाहते हैं? अगर आप भी NEET को चाहते हैं और आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सो फ्रेंड्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और उन विद्यार्थियों के साथ जरूर शेयर करें जिन्होंने NEET का एग्जाम दिया और वो भी चाहते हैं NEET का जो दोबारा एग्जाम कंडक्ट करवाना। सो फ्रेंड्स आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और बड़ी मेडिकल प्रवेश परीक्षा की अपडेट के साथ।